नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ श्वेता। अब आप दिल्ली, मुंबई या अन्य राज्यों की रजिस्टर्ड गाड़ियां patna में चला रहे हैं तो सावधान हो जाइए। आपको बता दें कि अब महज 30 दिन ही आप अन्य राज्यों की रजिस्टर्ड गाड़ियां चला पाएंगे। अब हम आपको ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपको बता दें, bihar सरकार की नई गाइडलाइन के तहत अब दूसरे राज्यों की रजिस्टर्ड गाड़ियां 30 दिन चला पाएंगे। उससे अधिक दिन चलाने के लिए आपको एक न्यू रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, अन्यथा 5000 का जुर्माना देना पड़ेगा। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि शनिवार और रविवार को पुलिस स्पेशल अभियान भी करेंगी और इन गाड़ियों पर नजर रखेगी। अन्य राज्यों में रजिस्टर्ड गाड़ी चलाने के लिए एक माह तक की ही छूट है। इससे अधिक चलाते पकड़े जाते हैं तो 5000 रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। इसके लिए हर शनिवार और रविवार को विशेष अभियान चलेगा। इससे बचना है तो टैक्स जमा करके यहाँ का रजिस्टर्ड नंबर लेना पड़ेगा। आपको बताते चलें कि आपको बचे साल का ही टैक्स जमा करना पड़ेगा। वहां से एनओसी मिलने के बाद एक दो दिन के अंदर यहाँ का रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। आपने जिस राज्य से गाड़ी खरीदी है वहां क्लेम करने पर शेष साल का टैक्स वापस मिल सकता है। किसी ने दिल्ली में गाड़ी खरीदी है और 5 साल तक वहां चला चुके हैं और अब bihar में चलाना चाहते हैं तो यहाँ 10 साल का टैक्स जमा करना पड़ेगा। 10 साल का टैक्स वापस लेने के लिए दिल्ली परिवहन विभाग से क्लेम कर सकते हैं आप। प्रक्रिया पूरी करने के बाद वहां से रिफंड मिल जाएगा। परिवहन विभाग के अधिकारी के मुताबिक लोग टैक्स से बचने के लिए दूसरे राज्यों से गाड़ी खरीदकर bihar में चलाते हैं। वैसे लोगों पर अब कार्रवाई होगी। आपको बता दें, एक बार फिर एक राज्य से दूसरे राज्य में लगातार सफर करने वाले लोग भारत सीरीज का नंबर ले सकते हैं। यह नंबर 48 महीनों के लिए ही मिलेगा। इन वाहनों के लिए किसी भी राज्य में परिचालन के दौरान कोई प्रतिबंध नहीं रहेगा। जिला परिवहन कार्यालय के मुताबिक भारत सीरीज का नंबर 10-15 साल के लिए नहीं मिलेगा। हर 48 महीने के बाद टैक्स जमा करना पड़ेगा। अगर टैक्स जमा नहीं करते हैं तो डिफॉल्टर हो जाएंगे आप। पहली बार जिस राज्य में वाहन खरीदते हैं उसी राज्य में बीएच नंबर लेते समय टैक्स देना पड़ेगा। इसके बाद दूसरे राज्य में परिचालन करते हैं तो वहां टैक्स जमा करना पड़ेगा। सेना, रक्षा मंत्री और केंद्रीय विभाग के अलावा वैसी निजी या सेमी सरकारी कार्यालय जिनके देश के कम से कम 4 राज्यों में कार्यालय हैं, उनके कर्मी अपने वाहन को बीएच सीरीज के रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। लेकिन अभी पुराने रजिस्ट्रेशन नंबर पर बीएच नंबर नहीं मिल सकता है।
नई गाड़ी खरीदने वाले को ही इसका लाभ मिल सकता है। तो आपको एक बार फिर बता दें कि अगर आपकी गाड़ी अन्य राज्यों से रजिस्टर्ड है तो आप महज 30 दिन ही bihar में चला पाएंगे। इससे अधिक दिन चलाने के लिए आपको एक न्यू रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। अगर आपने नहीं कराया तो आपको 5000 का जुर्माना भी भरना पड़ेगा। साथ ही बताते चलें कि जो बीएच नंबर है, भारत सीरीज की नंबर, वो बस नई गाड़ियों को ही मिलेंगी, पुरानी रजिस्टर्ड गाड़ियों का इसका लाभ नहीं मिल सकता है। ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आपने हमें यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही करें। साथ ही साथ हमारे फेसबुक पे फॉलो और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।